पिक्सल एक्स्प्रियेंस के प्लस एडियसन का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है पोको F1 डिवाइस के लिए और साथ से रेट्मी के नोट 4 डिवाइस के लिए जिसे फिलाल मैं कुछ टैम से यूज कर रहा हूँ इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लेट डिटेल देने वाला हूँ इस दोनो अपडेट के बारे में कि क्या कुछ आपको नया चेंज इंप्रूब्मेंट नहीं को मिल जाता है तो अगर आप पिक्सल एक्स्पियेंस को पसंद करते हो और आप इसे यूज करना चाहते हो तो इस वीडियो आपके काफी जड़ा इंप्रूटेंट होने वाला है जहां पे इसके फूल चिंडो कस्टमाइजेशन और बर्क्स के बारे में आपको डिटेल मिलने वाला है सेम अप्डेट आ गया है तो देखते हैं दोनों के साथ कि क्या कुछ डिफरेंट और नया देखने को मिलता है तो दोनों पर आपको जो एंडोट 10 का सपोर्ट मिलता है फाइब जून का दोनों पर आपको सिक्रेटी पैच मिलता है और वहन मैं का गूगल प्ले सिस्टम क्योंकि 7 June में कुछ बर्ग थे तो इसका निए टोटी अप्डेट आगे 8 June का जहां आप इसके कई साथ चीजें फिक्स की गई है जो कि इस वीडियो में आपको जो कंप्लेट डीटेल मिलने आ रहा है वोस वीडियो को फुल एंड टक वाच करते रहें रहें रही बात की से पे फ्लाइस का इसे करना है पोको एवण या नोट फोट यॉइस कर अंदर तो इसके लिए एक डेटिकेटर वीडियो का लिंक आपको डिस्क्यूशन में मिल जाएगा इसके अप्डेटर सेशन में आप देख से तो यह कहीं पर कोई अपडेट सो नहीं कर रहा है तो दोनो पर इनवल करने की बात ही नहीं आती है तो आपको मिलता है नेट्रोक ट्राफिक जहां पर जो नया ओप्सन आपको देहने को मिल जाता है जो की के वी एंबी और जीवी के रूप में है और नीचे के वी पीएस, अबीपेस और जीवीपेस पे आता है जब कि यह पहले कुछ डिफरेंट लुक में हमें दिखाई देता था तो यह आप इसका जाए लुक चेंज किया गया है बागे सब कुछ क्रिस्टमाजिशन आपको पहले जासा है देहने को मिल जाता है जिसमें कोई भी नया चेंज या इंप्रूब्मेंट है जो आपको नजर नहीं आता है तो आ आपको फेस अनलोक में कोई भी प्रॉल्म देखनी को नहीं मिलता है फिंगरप्रिंट कर रिस्पॉंस वोको एफवन के लिए उक्सीजन वोई से लिया गया है तो थोगता डिफरेंट टाइप का आपको एक्स्प्रीएंस देखनी को मिलेगा पिक्सल के इस एक्प्रीएंस काम नहीं कर रहा था but ot update complete कर लेने के बाद जो कि 8 June का है इसका night mode इस जो fix हो चुका है उसका live display के अंदर जो color collaboration वगरा है यह भी जो काम नहीं कर रहे थे तो यह जो fix हो चुका है तो अगर आपने 7 June का download कर रहा है ताप ot update करना होगा जो कि 157 MB का है उसका आपके यह दोनों problem है जो fix हो जाएगा display से regarding वहाई पर आपको वही सारे common option देखने को मिल जाते हैं जो कि अक्सर है जो pixel experience के plus edition में देखने को मिलता है पोकर एफ़न में by default कोई भी इसू देखने को में नहीं मिलता है color collaboration वगरा से related सब कुछ जो यहाँ पर प्रोपर तरीके से काम करता है तीन में कोई भी इसू जिन मुझे दिखाई नहीं दिया है जो कि प्रोपर तरीके से काम करता है और notch height करने का भी benefit आपको मिलता है जो कि अक्सर है जो plus edition और normal edition में देखने को में मिला है बट इस टार्टिंग में यह नहीं था तो वापस से जो आ चुका है अगर आप अवे तक वीडियो वाच कर रहे है इसका बनला आपको वीडियो के नंतर काफी ज़्यादा इंट्रेस्ट आ रहा है और यह वीडियो आपको इंफर्मेटिव है तो इसी तक इंफर्मेटिव वीडियो इन फीचर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बे पिक्चर क्वालेटी देखने को मिलेगा वहीं पे जो पोको के अलावा हमारा नोट 7 प्रो है सौरी नोट 4 डिवाइस जिसमें आपको जी केम अला से डालना होगा यूज करने के लिए क्योंकि बाइडिफोर्ट आपको जो डिफरेंट यहां पे कैमरा देखने को मिलता है जो कि स्नैप्रेगन का है जो कि मौर किस्ट्रमाइशन के साथ आता है वहीं पे आई गराते हैं तो पोको के अलावा जो हमारा रेडिमी का नोट 4 डिवाइस से इसके आइकन पे काफी जड़ा लार्ज किये गए बोल्ट किये गए जो कि यह देखने में तो अधा डिफरेंस करें जो कि हमारे पोको एवन डिवाइस का है तो अन्टू का स्कूर हर बार है जो पिक्सल के रोम पे काफी जड़ा कम आता है लेकिन अगर आप यहाँ पर पप्जी गरा प्ली करते हो तो आपको का कमाल का एक्स्प्रियंस देखनी को मिलेगा और कोई भी लैग बगा अन्टू का स्कूर हमेसा है डाउन डिखनी को मिल जाता है पिक्सल के रोम पे आए गरुब आते हैं जो हमारा जो पोको का एवन डिवाइस है जो कि और सेपोर करता है तो यहाँ पर आपको एवन का सपूर्ट भी मिल जाता है रूट करनी के बाद तो कोई भी प्रॉलब् तो NetShift ये बिल्कुल ही पास रहने वाला है, चाहे वो आपका Poco F1 device हो, या पिर आपका Note 4 device हो, दोनों में NetShift ये बिल्कुल ही जो पास देहने को मिलता है, यहाँ पर Poco F1 के अंदर आपको वीडियो कॉल का सपोर्ट मिलता है by Jio, तो आप डाइलर का यूज करते वे Jio से कॉ तो सबसे पहले एक नचर डालते हैं, Poco F1 के चेंज लोग के उपर, जहाँ पर आपको देहने को मिल जाता है कि कई साइज ये merge की गई है, करनेल को upstream किया गया है, fingerprint का ब्लॉफ वगरा इंप्रूफ किया गया है, ओक्सीजन हो इससे, वह पर इसका framework है, जो 11.0.8 से जो receive किया है, और QS panel में जो brightness slider है, इसमें भी छोटी मोटी है, जो changing की गई है, finishing वगर optimizing किया गया है, पहले वाले build में हमें problem देहनी को मिल रहा था, screen recorder से regarding, तो वह अब है जो यहाँ पर fix हो गया है, तो आपको कोई भी lag देहनी को नहीं मिलता है, अगर आप screen recorder by default use करते हो, तो कोई भी इसमें भी काफी जाला lag देहनी को मिलता है, जब भी हम इसका by default screen recorder use करते है, बट अब यहाँ पर इसका भी lag फिरी हो चुका है, तो आप easily जो इसका screen recorder use कर सकते हो by default वाला, और full benefit है जो ले सकते हो, क्योंकि lag फिरी है जो यहाँ पर कर दिया गया है, तो आपको कोई भी problem देह Redmi के Note 4 device के अंदर, तो यह आपको chain log के देहनी को मिल जाता है, पोको की और से, अब बात करते हैं, हम Redmi के Note 4 device के chain log की, तो उसके लिए आ जाते हैं, इसके official site के उपर, और एक और चीज आपको ध्यान में यह रखना है, इसके अगर आप download करते हो, तो one time में download करना हुआ, क्योंक इसके file आप resume support नहीं करता है, तो by chance आपका network error आता है, तो सब file आपकी बरबाद हो जाएगी, तो यह रहा जो build, जो की 7 June का है, जिसके अंदर कुछ problem थी, लेकिन उसके chain log के उपर अगर नजर डाले, तो okay Google के बारे में बताये गए, कि अगर आपको जो microphone का issue आता है, तो okay Google का आपको by default disable करना होगा, security patch यहाँ पर भी update किया गया है, kernel वगरे को upstream अगरा किया गया है, relative वगरे improved किया गया है, और clean up किया गया है, छोटे मोटे, वहाँ पर जो latest update जिसके अंदर हमारा night mode, और reading mode, color collaboration, जो कि live display है, उसे fix किया गया है, उसमें भी same चीजे लिखा गया है, कि ब नहीं मिलता है, तो I hope so guys, कि मैंना आपको complete details दे दिया है, Poco F1 के बारे में, और साच से Redmi Note 4 device के बारे में, अगर आपको बस कोई question से doubt रहे गया है, आप comment session का यूज कर सकते हो, वीडियो पसंद आए हो, टेक थमसब ज़रूर दे, और इसे तरह के इंट्रेस्टिंग वीडिय जढ कि जब कोई भी वीडियो, तो I hope so all, यूजर दे बारे में, और दिया है, आपको बस्दोच काई भीडियो, और साच से रहे है, Poco F1 कोई कि वीडियो बस्दोच बस्नारे में, और से the इंट्रेस्टिंग आपको थाए में, और देकर से तरह को बस्बस्द आपको